गोड मार्णी स्टोडेंट आज असी करांगे लेसन नंबर फाइव साड़े लास लेसन दा नाम है बारबर ट्रेड यूनिय तो पेटा मॉस्ट इंपोर्टन क्वेशन अंस्ट करवाने जा रहे हैं तो पेटा सब तो पहला होएगा अब्जेक्ट टाइक वेशन नंबर वान करने शुरू किन्दे वू इस दा राइटर ओ लेसन हाट अंसर है मुलक राज अनान नस्ट है वाट इड़ाइज दिए डिएटर बेटेवीन चंदू अंड नेरेटर चंदू ते नेरेटर दिए उंबर विच कि ना फरक ही हाट अंसर है अबाओ शिक्स मन्त लागपाग श चंदू दी मादर चड़ी हो किस तरीके दर की ओ लॉर ही हाट ंसर है शीव अन इल टेमपर्ड वो में Jr. ांसर मतल्व था सबा जेड़ा है घुस्स वाला ही मतल्व अच्छ सबा नहीं है जोट लिऔर गे कोशी क aqui मतलव की पीमलापडी नए ही इल टैंप्रेड वली ही मतलव बिमार एल मैनो आप्यमार टैंपड बिमार मतलर सुबावली मतलर हा स्मुक है सबावल नहीं ते नेस्ट है वट बाद लिण वे नेम ओव दे उनियों आवली ते जडी बारबर जडी ही, बारबर जुनियन दा नाम की ही, हाट आंसर है, राज कोट डिस्ट्रिक बारबर ब्रोदर्स हेर ड्रेसिंग और शेविंग सलों, नेस्ट है, वाट डिड चंदुस मदर थिंग ओफ हाई कास्ट पीपर, मतलों की हाई कास्ट दे बारे जडी चंदुदी ममें ही, ओकी सोर्च दी ही, तेहाँ अंसर है, दे वार हाई प्रोक्रेटिस्ट, मतलों की उननु पखंडी समझ दी ही, ठीक है, नेस्ट है, हूँ वास क पालन खान, तेहाँ डांसर है, देन्टिस्ट, अगे है, हूँ अब यूजड चंदु, चंदुनु गाला के नेके दिया, दा शहुकार, शहुकार नेके दिया सी न, अगे है, वाई डिड चंदु डिसाइड टू गो ओन सर्ट्राइक, चंदु ने सर्ट्राइक करन दा क्य नेस्ट है, वाट डिड चंदु स फादर डाय ओफ, जड़ चंदु दा फादर ही, किसरा मरेया, हाँ डांसर है, प्लेग दो गया है उन्हों, तेह ता मरेया, ठीक है, अगे है, चंदु वाज ए गुड सिमित बाइकास्ट, चंदु जड़ा ही उच्छे जाता ही, हाँ डां पीली मखी जड़ी, जड़ी काफी कट दिये, जोड़ना डांग मार दिये, ओ वाली, तो उन्हों फाड़के, तो उन्हों पूष डांग काड़के, ता गाबान दिन्दा ही चंदु, नेस्ट है, नेस्ट है, दा नेम ओव दा लैंडलोर्ड सन, इस देवी राइट है, कि य फॉल्स है, थाड़ अंसर है, तू, अगया अगया, अगया, एक तो लाहके, त मैं तो नू, यह सारे, मतले, मतले, एक में देख लेने हा, उन्हीं तक, मैं पूरी वीडियो, जड़ी, अलाग ही बनाई होई है, तो तो बेटा, इननों जरूर, जरूर वेक लेना, बहुत ही इंप्रेटेंट ना क्योंकि मैं अलग वीडियो बनाई हुई है तर नेस्ट है के लोंग क्वेशन जड़े की वेरी वेरी इंप्रेटर एजिसना की गीव एक्रेक्टर स्काच चन ओफ चंदू जरूरी है अगे हैंगे वेरी जरूरी है और बिले जरूर जाना है लेकर प्रेटर अच्छी तरह पढ़ना जरूरी है तरह नेस्ट है लासन जेडे है दा बुल बनीद दा अर्थ तो भी मैं नाली एक वीडियो ची बनाता है ता जो ही नेस्ट टाइम जड़ा ग्रैमर वर्क कर लिए ठीक है बेटा ते सब पहला क्वेशन है Write the name of the story and it is author ते हाट अंसर है The name of the story is the bull beneath the earth and the name of the author कुलवन्त सिंग विकर बेटा इते आर पैनी जए author ठीक है What was the name of करम सिंग विलेज जड़ा करम सिंग दा विलेज यो दा नाम की ही हाट आंसर है ठटीक हाड़ा Where was ठटीक हाड़ा situated हाट अंसर है It was not for from a mission मतलो ब्रसर तो दूर नहीं ज़्यादा Next है करम सिंग वाज फेमस एज डैश मतलो फिला पढ़नी है क्रैक स्चुट मतलो गोली निशाने बाजी जड़ा करम सिंग कर दा है बहुत फेमस ही हो अपनी फोज विच ते अगे हागा What was the name of मान सिंग विलेज ते मान सिंग दे विलेज दा ना की ही चूड काना अगे हा Who brought करम सिंग पेंशन पेपर कौन ला कै ही पेंशन पेपर तहरड अंसर है पोस्ट मैं Next है मान सिंग वाज राइटली काल्ड करम सिंग फादर एज ए डैश बनीत दा आर्थ मतलो बुल मतलो तर्ती है इटला बल्द जिनने के स्तर्ती दा सारा जड़ा बोज अपने उते चुक्या होया है तेखें दे कि राइट है वर्ड हो दे वास्ते जड़े उन्हें मान सिंग ने यूज किते राइट ने The next है Name the brother of करम सिंग करम सिंग दे ब्रदर दा की नाम सी जस वन्त सिंग Next है How far the taran taran from करम सिंग विलेज करम सिंग दे विलेज तो taran taran की नी दूर सी It was nearly four meals मतलो लगपक four meals दूर ही Next है What was the designation of करम सिंग in the army मतलो ओदा की या ओदा ही He was havaldar तो havaldar ही आर्मी दे बेच ठीक है अगे बेटा है यह अगे ने Comprehension type question इता comprehension लिखना ही जेड़ा की मैंतार नों करवा चुकी है तो बेटा त्यान ना करना सारी वीडियो अच्छी देना से वेख लेना बड़ा डेपली समझाया है उस तो बाद आजन की हाड़े Long question answer जेड़े की most important है जिसना की राइट एक रेक्टिस का चौफ करम सिंग और राइट एक रेक्टिस का चौफ मान सिंग ते दुझ्जा भी है का जेड़े फादर भी आ सकता है मतले बहुत important है दोनों बहुत जादा important है ते बटे है की सारे नों रीड कर लेना मैं बार बार ही रिपीट कर दें पेटा रिस्क नहीं लाना चाहिए क्योंकि final exam है तो दुस्तरा फिफ्ट क्वेशन है बेरी बेरी इंपॉर्टेट है एदे विच एग जेड़े टाइटल दिता है लेखकने जेड़े टाइटल दिता है दा बूल बनीत दा आर्थ मतलब पूरी तरह शूटेबल है तो तुहीं ओधे बारे दिखोगे ठीक है बेटाजी इस तरह हाँ तीनों भुक्स पॉइट्री वी एक्सेंस स्टड़े सारे तीनों भुक्स कम्प्लीट होगी है तो नेस्ट वीडियो भी चहिए दा ग्रैंबर वर्क शुरू करांगे बेटाजी ओवी काफी जाद है तो इसका के तुहीं नाल नाल पढ़ना शुरू करो पेपर आनवाले ने ठेक किया